पिछले भाग में आपने देखा कि नव्या की जिंदगी में एक रहस्यमयी लड़का ध्रुव आता है, मगर ध्रुव के अलावा जो काला सांप नव्या की जिंदगी में कुंडली मारकर बैठा था, आखिर वो कौन है और क्या चाहता है, ये राज अभी तक सामने नहीं आया। उदय सिंह का बर्ताव भी किसी गहरे राज की ओर इशारा कर रहा था। देखिए आखिर नाग nagin से इस कहानी का कैसा संबंध है। उदय सिंह के आने से नव्या के हाथ से वो चमकीला पत्थर गिर जाता है और नव्या घबरा जाती है। बाबा, वो मैं तो बस।
मैंने कितनी बार कहा है, मेरी चीजों को हाथ मत लगाया करो।
और उदय सिंह उस पत्थर को उठाकर फिर से बक्से में रख देता है, मगर उस पत्थर में अब पहले जैसी चमक नहीं बची थी। नव्या अपने बाबा का ऐसा गुस्सा देखकर रोते हुए वहां से चली जाती है।
अरे, मैंने नव्या को ज्यादा डांट दिया, मैं अभी जाकर उसको मनाता हूँ।
और उदय सिंह नव्या के कमरे में जाता है। वो रो रही थी।
अरे मेरी बिटिया, ऐसे रोते नहीं है, चल खड़ी हो जा, जल्दी से तैयार हो जा, शाम को घर में मेहमान आ रहे हैं।
और नव्या मान जाती है और उदय वहां से चला जाता है। मैं तो भूल ही गई, कल रात को जो हुआ था वो सच में बहुत अजीब था। मैं आज फिर से जंगल जाऊं क्या? पर अगर बाबा को पता चल गया, वो तो वैसे भी गुस्सा है। और नव्या अपने कमरे का दरवाजा बंद कर देती है। चली जाती हूँ, उन्हें क्या पता चलेगा। नव्या अपने दुपट्टे को खिड़की से लटकाते हुए नीचे कूद जाती है और ध्रुव से मिलने जंगल में जाती है। ध्रुव, ध्रुव, कहाँ हो तुम? मगर ध्रुव कहीं भी नहीं होता, पर कोई वहां नव्या को छिपकर देख रहा था। तभी नव्या को पेड़ के पीछे से कुछ कुछ आवाजें आती हैं और वो उस ओर जाती है। नव्या देखती है उस पेड़ के पीछे एक लड़का पीठ करके खड़ा था, जिसका ऊपर का शरीर इंसान का था मगर नीचे का हिस्सा सांप का था और उसकी काली लंबी पूंछ हवा में लहरा रही थी। नव्या ने इससे पहले ऐसी भयानक चीज कहीं नहीं देखी थी। उसे देखते ही नव्या की जोरदार चीख निकल पड़ी और वो वहीं बेहोश हो गई और वो नाग भी नव्या के बेहोश होते ही वहां से चला जाता है। कुछ देर बाद नव्या को होश आता है और वो खुद को नदी किनारे पाती है। नव्या ध्रुव की गोद में लेटी हुई थी। ध्रुव, तुम? वो कहाँ गया? मैं कहाँ हूँ? नव्या उठती है और घबराते हुए ध्रुव को गले लगा लेती है।
कौन कहाँ है और तुम बेहोश कैसे हो गई थी? मैं जब आया तुम यहाँ बेहोश पड़ी थी और तुम्हारे अलावा वहां और कोई भी नहीं था।
नव्या की नजर फिर से नदी के पानी पर पड़ती है और उसे उसमें एक काले नाग की परछाई नजर आती है।
ध्रुव, वो यही है, वो नाग यही है, वो मेरे घर भी आता है। मुझे बहुत डर लग रहा है ध्रुव।
शांत हो जाओ नव्या, मैं हूं ना यहाँ। अब बताओ तुम यहाँ क्या करने आई थी?
ध्रुव, कल मैंने अजीब सा एक सपना देखा कि तुम मेरे कमरे में आए हो और फिर गायब हो गए हो।
<laughs> लगता है तुम्हारी तबीयत खराब हो गई है, जाओ अभी जाकर आराम करो।
तुम भी ना बहुत बुरे हो। और नव्या ध्रुव को धक्का मारकर भागने लगती है। <laughs> पकड़ो मुझे, चलो चलो। ध्रुव और नव्या ढेर सारी मस्ती करते हैं। तभी ध्रुव कहीं जाकर छिप जाता है। ध्रुव, कहाँ चले गए तुम? अब मुझे तंग मत करो ना। अच्छा, तो तुम उस बड़े पेड़ के पीछे छुपे हो। हम्म। और नव्या उस पेड़ के पीछे हाथ डालती है। तभी नव्या का हाथ कोई पकड़ लेता है। ध्रुव, अब बाहर आ जाओ, तुम पकड़े गए हो। मगर तभी नव्या को पेड़ के चारों ओर नाग की पूंछ की कुंडली नजर आती है। वो समझ जाती है कि हाथ ध्रुव ने नहीं बल्कि उसी नाग ने पकड़ा हुआ है। घबराहट से नव्या की आवाज बंद हो चुकी थी। तभी पेड़ के पीछे से ही एक दूसरा हाथ निकलता है जो नव्या के चेहरे को सहलाने लगता है और चेहरे से हाथ को नव्या के सर पर रखते हुए उसमें एक लाल रोशनी छोड़ देता है। नव्या ने अपनी आंखें बंद की हुई थी, तभी वो नाग गायब हो जाता है। नव्या को कुछ भी समझ नहीं आया था। ध्रुव पीछे से आकर नव्या के कंधे पर हाथ रखता है और नव्या डरते हुए ध्रुव से लिपट जाती है। दोनों एक दूसरे की ओर देखते हैं, उनकी आंखें मिलती हैं। दोनों बेहद नजदीक आने ही वाले थे कि अचानक से नव्या को कुछ धुंधले चित्र नजर आते हैं, जिसमें एक छोटी लड़की जंगल में एक बच्चे के साथ खेल रही है और खेलते खेलते दोनों छोटे नाग नागिन में बदल गए। नव्या ध्रुव से दूर हटती है। ध्रुव, कौन हो तुम?
मैं कौन हूँ ये तो तुम जानती ही हो।
जब से तुम मिले हो सब इतना अजीब हो रहा है, जैसे सब कुछ लिखा हुआ था। अम, मुझे अब घर जाना चाहिए। और नव्या पलट कर जाने लगती है। तभी ध्रुव नव्या का हाथ पकड़कर उसके गालों को चूम लेता है।
मैं बस तुम्हें प्यार करना जानता हूँ और चाहता हूँ कि हम दोनों हमेशा ऐसे ही साथ रहें।
ये तुम क्या कर रही हो? मैं, वो मैं, मुझे अब चलना चाहिए। और नव्या शर्माते हुए चली जाती है, मगर बार बार ध्रुव की किस को याद करते हुए मुस्कुराती है। प्यार तो मैं भी तुमसे करने लगी हूँ ध्रुव, मगर इतनी जल्दी हाँ थोड़ी बोलूंगी, अभी थोड़ा तुम्हें तड़पाऊंगी। <laughs> और नव्या खिड़की से कमरे में वापस लौट आती है। तभी सुषमा उसे नीचे आने के लिए आवाज लगाती है और नव्या जब नीचे जाती है तो देखती है घर में ढेर सारे मेहमान आए हुए थे, जिनमें जवान लड़के भी थे। माँ, ये सब क्या है? बेटा, ये सब तेरी शादी के लिए रिश्ते हैं, तुझे इनमें से जो भी पसंद आए उसे हाँ बोल दे।
शादी? कैसी शादी? आपने मुझसे पूछा तक नहीं। मुझे नहीं करनी कोई शादी वादी। हाँ।
बेटा, शादी तो एक ना एक दिन सबको करनी ही होती है, तू भी अब बड़ी हो गई है।
मैंने कहा ना, मुझे कोई शादी नहीं करनी है। आप लोग खड़े होइए और निकले यहाँ से। और नव्या गुस्से से सारा सामान इधर उधर फेंकते हुए सबको बाहर निकालने लगती है। सुषमा और उदय ये देखकर चिढ़ जाते हैं। नव्या, ये क्या बदतमीजी है? तभी नव्या को कोने में काउंटर के पास एक लड़का बैठा दिखता है जो पीट करके बैठा हुआ था। ओ मिस्टर, सुनाई नहीं दिया क्या? मैंने कहा सब निकलो यहाँ से। मगर लड़का कोई जवाब नहीं देता। नव्या गुस्से से उसके पास जाकर उसके कपड़े पकड़कर खींचती है और वह जैसे ही मुड़ता है उसका चेहरा नव्या देखकर चौंक जाती है। तुम तुम यहाँ कैसे आए? वो लड़का ध्रुव ही था जो नव्या के घर में घुस चुका था। सुषमा और उदय भी जोर से हंसते हैं।
क्या हुआ? तुम दोनों एक दूसरे को जानते हो? नहीं अंकल, बस ऐसे ही।
तभी कमरे में ध्रुव के माँ बाबा भी हंसते हुए एंटर करते हैं। ध्रुव के पिता और कोई नहीं बल्कि उस नाग नागिन के जोड़े का दोस्त दुष्यंत ही होता है।
भाई मान गए तुझे, तेरी बेटी भी किसी पटाखे से कम नहीं है। <laughs>
दुष्यंत की पत्नी मधु नव्या के पास आकर उसका सिर सहलाती है। भाई साहब, मुझे तो मेरी बहू बहुत प्यारी लगी। क्या बहू? ये सब क्या चल रहा है?
बेटा, दुष्यंत और मैं सालों पुराने दोस्त हैं और मुझे ध्रुव भी अच्छा लगता है। अब तुझे पसंद नहीं है तो कोई बात नहीं।
नहीं नहीं बाबा, पसंद है, बहुत पसंद है। मैं शादी के लिए तैयार हूँ। सब लोग खूब हंसते हैं। नव्या ध्रुव को अपने कमरे में ले जाती है और उसे मारने लगती है। I hate you, I hate you Dhruv. तुम कब से मेरे साथ खेल खेल रहे थे? बताया नहीं कि तुम्हारे बाबा मेरे बाबा के दोस्त हैं।
<laughs> मेरी नव्या, अब से हम एक होंगे।
दोनों गले लगते हैं। तभी सामने लगे शीशे के अंदर ध्रुव देखता है तो उसकी आंखें लाल होकर चमकती हैं।
अब कल ही हम दोनों शादी कर लेंगे।
रात का समय होता है। नव्या कमरे में सो रही थी। उसके कमरे में वही काला सांप आता है और इंसान की काली परछाई का रूप लेता है और सो रही नव्या के पास बैठकर उसको सहलाने लगता है।
नव्या, अब समय आ गया है कि तुम जानो कि तुम कौन हो।
और नाग उठकर चांद के सामने खड़ा हो जाता है। तभी चांद की परछाई नाग के शरीर से होते हुए नव्या के शरीर पर गिरती है। नव्या नींद से जागती है और मुस्कुराते हुए बिस्तर से उठकर दरवाजा खोलकर बाहर जाती है, मगर नव्या की आंखें अभी भी बंद थी। वो बस चलती जा रही थी। नव्या रुक जाती है और उदय सिंह की स्टडी रूम में घुसकर सामने रखी अलमारी का ताला हाथ से ही तोड़ देती है और मुस्कुराते हुए बक्सा खोलकर उसमें से उस चमकीले पत्थर को हाथ पर लेती है। अब उसकी रोशनी लौट चुकी है। नव्या जोर जोर से हंसती है।
<laughs> मेरी अमानत। और तभी उस पत्थर से फिर से रोशनी निकलकर नव्या के अंदर घुसती है। नव्या जैसे ही अपने आंखें खोलती है, उसकी आंखें नागिन की आंखों में बदल जाती है और वो मुंह खोलकर नागिन की जीभ बाहर निकालती है और उस पत्थर को जीभ पर रखते हुए निकल जाती है। असल में वो पत्थर नागमणि थी। उसको निगलते ही कमरे की खिड़कियों से ढेर सारे सांप आकर नव्या के शरीर से लिपट जाते हैं और देखते ही देखते नव्या एक विशाल काली नागिन में बदल जाती है। <laughs> तभी बाहर के अंधेरे से उसी नाग की परछाई कमरे में घुसती है
नव्या।
और नव्या फिर से बेहोश हो जाती है। अब देखिए अगले भाग में क्या नव्या एक नागिन है या ये सब उस नाग का किया हुआ है। क्या सुहागन बनने वाली नव्या खुद के जीवन को इस नाग के आतंक से बचा पाएगी? जानने के लिए देखते रहिए नागिन बनी सुहागन के सभी एपिसोड्स केवल आपके अपने चैनल Love City पर। Thank you for watching.
कहानी जारी रहेगी।
ऐसी इंटरेस्टिंग स्टोरी देखने के लिए सब्सक्राइब करें हमारा चैनल Love City और हाँ, बेल आइकॉन को दबाना ना भूलें ताकि हमारी कोई भी स्टोरी आपसे मिस ना हो जाए।